इस वीडियो में हम प्रवालभित्ति बायोम का अध्ययन करेंगे। प्रवाल एक छोटा समुद्री जीव होता है, एक सेंटीमीटर का होता है, वो समुद्रों में रहता है और कई प्रवालों के एक के ऊपर एक जमा हो जाने से कैल्शियम कार्बोनेट का एक दीवार बन जाता है समुद्र में, उसे हम प्रवाल भित्ति कहते हैं। तो पहले हम प्रवालों को समझते हैं कि प्रवाल क्या होते हैं। प्रवाल जो होता है वो सिलेंट्रेट वर्ग का प्राणी होता है, समुद्रों में रहने वाला सिलेंट्रेट वर्ग का जीव होता है जो चूने पर निर्वाह करता है, यानी इसका जीवन पूरी तरह से चूने पर आधारित होता है, ये चूने पर निर्वाह करता है। प्रवाल की लंबाई एक सेंटीमीटर, लगभग एक सेंटीमीटर ही इसकी लंबाई होती है, ज्यादा नहीं होती है। प्रवालों का विकास तट के समीप छिछले समुद्र में होता है। बहुत ज्यादा गहरे समुद्री भागों में प्रवालों का विकास नहीं होता है, जैसा कि आप चित्र में देख पा रहे होंगे। इनका विकास तट के समीप हमेशा छिछले समुद्रों में होता है, विशेषकर ऐसे छिछले समुद्र जिनकी गहराई 50 से 60 मीटर होती है, क्योंकि वहां पर सूर्य का प्रकाश समुद्र की तली तक पहुंचता है। बहुत खुले सागर में, बहुत गहराई वाले भाग में प्रवालों का विकास नहीं हो पाता, क्योंकि वहां पर ऑक्सीजन और सूर्य प्रकाश की कमी हो जाती है। क्योंकि छिछले सागर में सूर्य का प्रकाश भी मौजूद है और ऑक्सीजन की उपलब्धता भी ज़्यादा होती है, इसलिए प्रवालों का विकास हमेशा छिछले सागर में होता है। और प्रवाल कभी अकेले नहीं होते हैं, अलग थलग नहीं रहते हैं। इनकी विशेषता है कि एक साथ लाखों की संख्या में कॉलोनी बनाकर रहते हैं, एक साथ लाखों की संख्या में कॉलोनी बनाकर रहते हैं। प्रवालों की एक सबसे बड़ी विशेषता है कि ये चूने का निष्कर्षण करते हैं, मतलब ये अपने शरीर से चूना बाहर निकालते हैं। तो चूने का निष्कर्षण करने के चलते प्रवाल भित्ति का निर्माण होता है, जिससे इनके पूरे समुदाय को सुरक्षा प्राप्त होती है। ये चूने का निर्माण करते हैं, चूने का निष्कर्षण करते हैं, इससे इनके पूरे समुदाय को सुरक्षा प्रदान करने वाली प्रवाल भित्ति का निर्माण होता है। कैसे होता है हम धीरे धीरे इसे समझेंगे। <laughs> जो प्रवाल जीव होता है वो खुले में नहीं रहता है, बल्कि वो कैल्शियम कार्बोनेट के बने हुए एक चैम्बर में निवास करता है, जो कि यहां पे दिखाया गया है। जो प्रवाल जीव होता है, प्रवाल को इंग्लिश में हम कोरल कहते हैं, प्रवाल कोरल, और प्रवाल भित्ति को इंग्लिश में कोरल रीफ कहते हैं, है ना। तो ये प्रवाल है और ये कोरल रीफ है, ये प्रवाल है, ये प्र-, प्रवाल भित्ति है, ठीक है। तो पहले हम प्रवाल को समझते हैं। जो प्रवाल जीव होता है उसे हम पॉलिप कहते हैं। प्रवाल जीव को क्या कहते हैं? पॉलिप। ये प्रवाल जीव होता है। तो प्रवाल जीव कैल्शियम कार्बोनेट के आवरण में निवास करता है, खोल में निवास करता है। उसके चैम्बर को सेप्टा कहते हैं। कैल्शियम कार्बोनेट का बना हुआ उसका जो खोल है उसे हम सेप्टा नाम देते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ बहुत सारी बातें। <laughs> तो इसके चैम्बर पर, यानी प्रवाल के जो खोल होते हैं उनके खोल पर एक एल्गी निवास करती है, शैवाल। उस एल्गी का नाम है जूक्सैंथेली। इसके आवरण पर जूक्सैंथेली नामक एक एल्गी का निवास होता है। वास्तव में ये जो एल्गी होती है ये प्रवालों के लिए काफी महत्वपूर्ण होती है। ये एल्गी नारंगी, गुलाबी और भूरे रंग की होती है। और इन जूक्सेंथली नामक इस एल्गी के चलते ही प्रवाल रंगीन कलर के दिखाई देते हैं, रंग बिरंगे दिखाई देते हैं। यानी प्रवालों का अपना रंग नहीं होता, बल्कि रंग बिरंगे जूक्सेंथली नामक इस एल्गी के चलते ही प्रवाल रंगीन दिखाई देते हैं। यानी ये एल्गी प्रवालों को रंग प्रदान करता है। तो प्रवालों और प्रवालों और जूक्सेंथली के मध्य एक सहजीवी संबंध होता है। प्रवाल और जूक्सेंथली के मध्य एक सहजीवी संबंध होता है। इस सहजीवी संबंध के अंतर्गत जो जूक्सेंथली होता है वो प्रवाल को रंग, भोजन और सुरक्षा प्रदान करता है। क्लियर? जूक्सेंथली प्रवाल को रंग, भोजन और सुरक्षा प्रदान करता है, जबकि प्रवाल जूक्सेंथली को आवास प्रदान करता है, क्योंकि जूक्सेंथली इसी के आवरण पर यानी इसके खोल पर निवास करता है। तो प्रवाल इसे आवास प्रदान करता है, जबकि जूक्सेंथली कोरल को रंग, सुरक्षा और आवास प्रदान करता है। जूक्सेंथली क्या है? एक एल्गी है जो प्रवाल के खोल के ऊपर निवास करता है। प्रकाश की जरूरत क्यों होती है? सूर्य के प्रकाश की जरूरत इसलिए होती है प्रवालों को क्योंकि इनके आवरण पर जो एल्गी, जूक्सेंथली नामक जो एल्गी निवास करती है, वो प्रकाश का उपयोग प्रकाश संश्लेषण क्रिया में करती है। एल्गी प्रकाश संश्लेषण क्रिया से शर्करा का उत्पादन करती है। जूक्सेंथली नामक जो एल्गी होता है वो प्रकाश संश्लेषण क्रिया से शर्करा का उत्पादन करती है। आप हूबहू ऐसे लिखते जाएंगे। और यही शर्करा प्रवालों के भोजन का अंठानवे प्रतिशत भाग पूरा करता है। यही शर्करा प्रवालों के भोजन का अंठानवे प्रतिशत भाग पूरा करता है। कौन सा शर्करा? जिसका निर्माण जूक्सेंथली प्रकाश संश्लेषण क्रिया द्वारा करते हैं। भोजन तो प्रदान करते ही हैं, इसके अलावा <laughs> ये जो जूक्सेंथली होता है ये चमकीले नारंगी, गुलाबी और भूरे रंगों के होते हैं। तो ये प्रवाल को रंग भी प्रदान करते हैं, न केवल भोजन बल्कि रंग भी प्रदान करते हैं। और चूंकि भोजन प्रदान करते हैं इसलिए एक तरह से सुरक्षा भी प्रदान करते हैं, है ना। तो तट के समीप छिछले सागर में रहने वाला जो प्रवाल होता है, जब एक प्रवाल की मृत्यु हो जाती है, तट के समीप छिछले सागर में निवास करने वाले प्रवालों की जब मृत्यु हो जाती है तो उनके ऊपर दूसरे प्रवाल उनकी खोल के ऊपर अपने खोल का निर्माण करते हैं। यानी एक खोल के ऊपर दूसरा खोल, आप साफ साफ यहाँ पे देख पा रहे हैं, एक के ऊपर दूसरे खोल का निर्माण होता चला गया है। तो तट के समीप छिछले सागर में जब प्रवालों की मृत्यु हो जाती है तो इनकी खोल के ऊपर दूसरे प्रवाल अपनी खोल का निर्माण करते हैं। इस प्रक्रिया से एक के ऊपर एक विकास करते हुए जब ये समुद्र की सतह पर आ जाते हैं, आप देख पा रहे होंगे, इस प्रक्रिया से एक के ऊपर एक विकास करते हुए जब ये समुद्र के सतह पर आ जाते हैं तो एक वृक्ष के शाखाओं को नुमा, वृक्ष की शाखा जैसी एक आकृति उभर कर आती है, जैसे लगता है वृक्ष की कई शाखाएं हों, तो ये वृक्ष की शाखाओं की भांति प्रतीत दिखाई दिखाई पड़ती है। एक ऐसी संरचना का निर्माण हो जाता है, मतलब जब ये एक के ऊपर एक विकास करते हुए सागर सतह तक चले जाते हैं तो एक ऐसी संरचना का निर्माण हो जाता है जो वृक्ष के शाखाओं की भांति दिखाई पड़ती है। इसी संरचना को हम प्रवाल भित्ति कहते हैं। ये प्रवाल भित्ति कैल्शियम कार्बोनेट की बनी होती है, क्योंकि एक खोल के ऊपर कैल्शियम कार्बोनेट का बना हुआ इनका खोल है और एक खोल के ऊपर दूसरे खोल का निर्माण करते हुए सागर सतह तक आ जाते हैं। तो जो प्रवाल भित्ति का निर्माण होता है वो पूरी की पूरी कैल्शियम कार्बोनेट की बनी हुई संरचना होती है। अतः प्रवाल भित्ति क्या है? प्रवाल भित्ति आप इस तरह से भी कर सकते हैं। अतः प्रवाल भित्ति तट के समीप छिछले सागर में एक दीवार नुमा संरचना है, है ना। प्रवाल भित्ति तट के समीप छिछले सागर में एक दीवार नुमा संरचना होती है जो जिसका निर्माण किससे होता है? जिसका निर्माण चूना प्रधान जीवों के अवशेषों के स्तरीकरण से होता है। स्तरीकरण मतलब जमाव से होता है। प्रवाल भित्ति तट के समीप छिछले सागर में एक दीवार नुमा स्थलाकृति होती है जिसका निर्माण चूना प्रधान जीवों के अवशेषों के स्तरीकरण से होता है। इन प्रवाल भित्तियों को जिन चट्टानों से निर्मित होते हैं तो इन प्रवाल भित्तियों को मूंगा चट्टान भी कहते हैं। इन्हीं प्रवाल भित्तियों को हम मूंगा चट्टान कहते हैं। मूंगा चट्टान विशेष आकर्षण का केंद्र होते हैं। हम बाद में इस पर चर्चा करेंगे। जो मूंगा चट्टान होते हैं आर्थिक दृष्टि से भी महत्वपूर्ण होते हैं। लोग इन्हें अपनी रिंग में भी पहनते हैं मूंगा चट्टान को। गुलाबी कलर के अक्सर जो लाल या गुलाबी कलर के जो मूंगा चट्टान होती है लोग उसे अपने रिंग में भी पहनते हैं। तो आर्थिक उत्पादन के लिए इन मूंगा चट्टानों का विनाश भी किया जाता है। यही कारण है कि ये भी एक कारण है कि प्रवाल भित्तियों का तेजी से विनाश हो रहा है। तो इन प्रवाल भित्तियों को हम मूंगा चट्टान भी कहते हैं। तट के पास स्थित ये जो प्रवाल भित्तियां होती हैं ना, ये समुद्री तूफानों से तटीय क्षेत्रों की सुरक्षा करती हैं। यानी तट पर स्थित जो मानव समुदाय हैं, यहाँ पर जो वनस्पतियां हैं और जो आर्थिक गतिविधियां हैं, उन सभी की ये प्रवाल भित्तियां समुद्री तरंगों और समुद्री तूफानों से सुरक्षा प्रदान करती हैं। जब जो निम्न ज्वार की स्थिति रहती है, विशेष रूप से निम्न ज्वार मतलब जब सागर सतह नीचे चला जाता है, तो निम्न ज्वार की स्थिति में प्रवाल भित्ति और तट के बीच का ये जो जल है ये बड़ा महत्वपूर्ण होता है। प्रवाल भित्ति से लेकर तट के बीच का जो जल है, तो निम्न ज्वार की स्थिति में प्रवाल भित्ति और तट के बीच का जल लैगून की भांति दिखाई देता है, क्योंकि जब सागर सतह नीचे चला जाता है तो ऐसा होता है, है ना। जब सागर सतह नीचे चला जाता है यानी निम्न ज्वार की स्थिति में तट और प्रवाल भित्ति के बीच का जल जो होता है वो लैगून की भांति दिखाई देता है। लैगून को ऐसे लिखते हैं, लैगून। उदाहरण के लिए जो केरल में वेम्बानाड झील है या अष्टमुदी झील है वो एक लैगून है, यानी समुद्री जल जो तट के बिल्कुल पास होता है या तट में अंदर की तरफ घुसा हुआ होता है उसे हम लैगून कहते हैं। अब प्रवाल भित्ति के विकास के लिए आदर्श दशाएं कौन कौन सी हैं, हम उन्हें नोटिस करते हैं।
प्रवाल भित्ति के विकास की विकास की अनुकूल दशाएँ या आदर्श दशाएँ। पहला पहला तो तापमान मैटर करता है। समुद्री जल का तापमान क्या है? प्रवाल उसी समुद्री जल में जीवित रह सकते हैं जिसका तापमान लगभग 20 डिग्री सेल्सियस हो। बहुत ज़्यादा ठंडे समुद्र में प्रवालों का विकास नहीं हो पाता है। ये केवल ऐसे समुद्री क्षेत्रों में ही पनप पाते हैं, विकसित हो पाते हैं जिसका तापमान 20 डिग्री सेल्सियस होता है लगभग, है ना। यही कारण है कि यानी 20 डिग्री सेल्सियस तापमान वाले समुद्री जल में ही ये जीवित रह सकते हैं। यही कारण है कि विषुवत रेखा से 25 अंश अक्षांश के भीतर ही प्रवाल भित्तियों का विकास होता है। प्रवाल भित्तियों का विकास कभी भी उच्च अक्षांशों में नहीं होता। प्रवाल भित्तियों का विकास प्रायः विषुवत रेखा से 25 अंश अक्षांशों के मध्य ही इन प्रवाल भित्तियों का विकास हो पाता है। क्यों? क्योंकि विषुवत रेखा के आसपास का जो समुद्री जल होता है गर्म होता है, उसका तापमान 20 डिग्री सेल्सियस के आसपास होता है। प्रवाल भित्ति के विकास की दूसरी दशा क्या है? प्रायः महाद्वीपों के पूर्वी मग्न तट, पूर्वी मग्न तट मतलब जो छिछला सागर है, मग्न तट मतलब जो जल में डूबा हुआ तट है, है ना। मग्न तट मतलब जो तट जल में डूबा हुआ है उसे हम मग्न तट कहते हैं। तो प्रायः महाद्वीपों के पूर्वी मग्न तट ही प्रवाल भित्तियों के विकास के आदर्श स्थल माने जाते हैं। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि प्रवालों का विकास ज्यादातर महाद्वीपों के पूर्वी तट पर ही होता है। ऐसा क्यों? क्योंकि महाद्वीपों के पूर्वी तट पर क्या पाया जाता है? गर्म जलधारा पाई जाती है। क्योंकि महाद्वीपों के पश्चिमी तट पर ठंडी जलधारा का प्रवाह होता है, इसलिए महाद्वीपों के पश्चिमी तट पर नहीं बल्कि महाद्वीपों के पूर्वी तटों पर ही प्रवाल भित्तियों का, महाद्वीपों के पूर्वी तटों पर ही प्रवाल भित्तियों का विकास हो पाता है, क्योंकि यहाँ गर्म जलधारा का प्रवाह होता है। तीसरी स्थिति, महाद्वीपों के पूर्वी तटों पर 50 से 60 मीटर, महाद्वीपों के पूर्वी तटों पर 50 से 60 मीटर छिछले समुद्रों में 50 से 60 मीटर छिछले समुद्रों में ही प्रवाल भित्तियों का विकास हो पाता है, क्योंकि इस गहराई तक महाद्वीपों के पूर्वी तटों पर 50 से 60 मीटर छिछले समुद्रों में ही इनका विकास होता है, क्योंकि इस गहराई तक सूर्य का प्रकाश और ऑक्सीजन दोनों सुलभ होते हैं। सूर्य के प्रकाश से ही ज़ूज़ैंथली नामक जो एल्गी है प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा शर्करा उत्पादित करती है, जिससे प्रवालों को भोजन प्राप्त होता है। इसलिए इसी गहराई तक प्रवालों का विकास होता है। बहुत ज्यादा आगे जाने पर, समुद्र में खुले समुद्र की तरफ जाने पर या गहराई में जाने पर, चूंकि सूर्य का प्रकाश और ऑक्सीजन दोनों सुलभ नहीं हो पाते, इसलिए गहराई वाले भागों में प्रवालों का विकास नहीं हो पाता है। चौथी दशा, विकास की चौथी दशा क्या हो सकती है? प्रवालों के विकास के लिए जो समुद्र जल होता है वो अवसाद रहित होना चाहिए। सागर जल अवसाद रहित होना चाहिए, क्योंकि अगर समुद्र में वहां अवसाद ज्यादा होगा तो प्रवालों का जो है मुंह है, मुंह बंद हो जाता है और प्रवालों की मौत हो जाती है। तो सागर जल अवसाद होना चाहिए, अवसाद रहित होना चाहिए। यही कारण है कि जिन तटों पर नदियां अपना मुहाना बनाती हैं वहां पर प्रवालों का विकास नहीं हो पाता है। जहां पर तट पर नदियां अपना मुहाना बनाती हैं वहां पर प्रवालों का विकास नहीं होता। क्यों? क्योंकि नदियां पहाड़ों से ढेर सारा अवसाद बहा कर लाती हैं, इसलिए प्रवालों का विकास वहां उनके नदियों के मुहाने पर नहीं हो पाता। प्रवाल भित्तियों का महत्व क्या है? पहला, पहला महत्व, जो समुद्र की 25% जो प्रजातियां हैं, 25% जो प्रवाल भित्तियां होती हैं, 25% समुद्री प्रजातियों को, प्रवाल भित्तियां 25% समुद्री प्रजातियों के प्रारंभिक विकास के लिए नर्सरी का काम करती हैं। जब किसी जीव का कहीं प्रारंभिक विकास होता है तो उस स्थल को हम उसकी नर्सरी कहते हैं। तो प्रवाल भित्तियां पच्चीस, लगभग 25% समुद्री प्रजातियों के प्रारंभिक विकास के लिए नर्सरी का काम करती हैं। क्यों? क्योंकि ये प्रवाल भित्तियां समुद्री जीवों को उनके जीवन के प्रारंभिक चरण में, क्योंकि ये प्रवाल भित्तियां समुद्री जीवों को उनके विकास के प्रारंभिक चरण में भोजन, आवास तथा सुरक्षा प्रदान करती हैं। क्योंकि प्रवाल भित्तियां समुद्री जीवों को उनके विकास के प्रारंभिक चरण में भोजन, आवास और सुरक्षा प्रदान करती हैं। अधिकतर जो समुद्री जीव होते हैं अपने विकास के प्रारंभिक चरण में प्रवाल भित्तियों के भीतर या उसके आसपास के क्षेत्रों में ही आश्रय पाते हैं।
इन समुद्री जीवों को प्रवाल भित्तियों में भोजन भी प्राप्त होता है, क्योंकि जब ये प्रवाल भित्ति की शाखाओं के बीच जब प्रवेश करते हैं तो प्रवाल जीवों को पकड़कर खा जाते हैं। जैसे छोटी छोटी मछलियां हो गई या अन्य समुद्री छोटे ऑक्टोपस हो गए, छोटे जीव हो गए, घोंघे हो गए। ये क्या करते हैं कि पॉलिप, जैसे ही पॉलिप नामक जीव अपने कवच से बाहर झांकता है तो ये मछलियां उसे खाकर अपने भोजन का अधिकांश भाग पूरा कर लेती हैं। तो इन प्रवाल भित्तियों से समुद्री जीवों को उनके विकास के प्रारंभिक चरण में भोजन प्राप्त होता है, साथ ही आवास भी प्राप्त होता है रहने के लिए और सुरक्षा भी प्राप्त होता है। कैसे? जो समुद्री जीव होते हैं उनको जब वो छोटे छोटे होते हैं यानी विकास के प्रारंभिक चरण में होते हैं तो उनको बड़े जीवों से खतरा होता है, क्योंकि समुद्र के जो बड़े जीव होते हैं वो समुद्री छोटे छोटे जीवों को खा जाते हैं। तो समुद्र के जो छोटे जीव होते हैं वो अपने विकास के प्रारंभिक चरण में सुरक्षा पाने के लिए प्रवाल भित्तियों में प्रवेश कर जाते हैं। इससे वो बड़े जीवों का भोजन बनने से बच जाते हैं। तो प्रवाल भित्ति की शाखाओं के बीच में वो घुसकर सुरक्षा पाते हैं, बच जाते हैं। किसी भी संकट की स्थिति में वो प्रवाल भित्ति में घुस जाते हैं। जैसे कोई बड़ा जीव उन्हें खाने आएगा तो ये छोटे छोटे जीव प्रवाल भित्ति की शाखाओं के बीच में घुस जाते हैं। तो इस तरह से इन जीवों को प्रवाल भित्तियों में भोजन, सुरक्षा और आवास तीनों प्राप्त होता है। यही कारण है कि जो प्रवाल भित्तियां होती हैं समुद्रों में जैव विविधता का भंडार मानी जाती हैं, क्योंकि समुद्रों में सबसे ज्यादा जैव विविधता प्रवाल भित्ति के आसपास ही देखी जाती है। बहुत ज्यादा यहाँ पे रंग बिरंगी मछलियां, अन्य छोटे छोटे जीव हमेशा तैरते रहते हैं, क्योंकि उन्हें वहां पर तीन चीजें मिलती हैं, है ना। तो इसीलिए प्रवाल भित्तियों को समुद्री जैव विविधता का ये सवाल पूछा जाता है। इसलिए प्रवाल भित्तियों को समुद्री जैव विविधता का उष्ण स्थल कहते हैं। उष्ण स्थल मतलब हॉट स्पॉट। समुद्री जैव विविधता के इन्हें हॉट स्पॉट माना जाता है, उष्ण स्थल माना जाता है। और साथ ही प्रवाल भित्तियों को समुद्रों का वर्षावन भी कहते हैं। इन प्रवाल भित्तियों को समुद्रों का वर्षावन भी कहते हैं। ऐसा क्यों? दरअसल वर्षावन क्या होते हैं? जैव विविधता का भंडार होते हैं। बहुत सारे जीवों और वनस्पतियों की प्रजातियां वहां पाई जाती हैं, इसलिए उन्हें, इसलिए प्रवाल भित्तियों को भी समुद्रों का वर्षावन कहते हैं। क्यों? क्योंकि समुद्रों में सबसे ज्यादा बायोडायवर्सिटी यानी जैव विविधता प्रवाल भित्तियों के आसपास ही पाई जाती है। इनका जो है अगला महत्व क्या है? ये जो प्रवाल भित्तियां होती हैं ये तूफान के समय क्या होता है, समुद्र में ऊंची ऊंची लहरें उठती हैं। ये ऊंची लहरें अक्सर तटीय क्षेत्रों में प्रवेश कर जाती हैं, जिससे तटीय क्षेत्रों में रहने वाले मानव समुदाय और यहाँ की आर्थिक गतिविधियों को काफी नुकसान पहुंचता है। तो ये प्रवाल भित्तियां तूफानी तरंगों और तूफानी लहरों और तूफान सॉरी समुद्री समुद्री तूफानों और समुद्री लहरों से तटीय क्षेत्रों और तट पर रहने वाले मानव समुदाय की रक्षा करती हैं, है ना। तो तटीय क्षेत्रों की सुरक्षा प्रदान करती है, इनका एक विषय बड़ा महत्व यह भी है। तीसरा महत्व क्या है, हम पढ़ रहे हैं महत्व। प्रवाल भित्तियों का अगला महत्व क्या है? आर्थिक दृष्टि से प्रवाल भित्तियां काफी महत्वपूर्ण होती हैं। विशेष रूप से पर्यटन विकास के दृष्टि से इन प्रवाल भित्तियों का काफी महत्व है। जिन भी देशों के आसपास प्रवाल भित्तियां पाई जाती हैं, उन देशों ने अपने आसपास पाई जाने वाली प्रवाल भित्तियों का विकास पर्यटन विकास के दृष्टि से किया है, क्योंकि इनकी संरचना रंग बिरंगी होती है। प्रवाल भित्तियां अपने रंग बिरंगी संरचना के कारण और पर्यटन विकास की संभावना के कारण अपने रंग बिरंगी संरचना और जैव विविधता के कारण, क्योंकि अगर किसी को समुद्रों में बायोडायवर्सिटी का आनंद लेना है, वहां की जैव विविधता का आनंद लेना है, तो समुद्रों में कहाँ जाएगा? प्रवाल भित्तियों के आसपास चला जाएगा। जो गोताखोर होते हैं वो प्रवाल भित्तियों के आसपास जाकर आनंद लेते हैं। तो ये भी पर्यटन विकास की एक संभावना है, क्योंकि ये पर्यटकों को अपनी तरफ आकर्षित करती है गोताखोरी करने के लिए, है ना। तो ये प्रवाल भित्तियां अपनी रंग बिरंगी संरचना के कारण और विशाल जैव विविधता के कारण गोताखोरों के आकर्षण का केंद्र होती हैं। बड़े पैमाने पर इस दुनिया में लोग प्रवाल भित्ति आधारित पर्यटन का आनंद लेने के लिए प्रवास करते हैं, दूसरे देशों में चले जाते हैं। उदाहरण के लिए ऐसा महत्वपूर्ण देश है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया का जो ग्रेट बैरियर रीफ है वो पर्यटन विकास की दृष्टि से काफी महत्वपूर्ण है। दुनिया की सबसे बड़ी दुनिया की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति कौन सी है? ऑस्ट्रेलिया की ग्रेट बैरियर रीफ। तो चाहे पर्यटन विकास हो या फिर मत्स्यन हो, मछली मारने की संभावना, मछली पकड़ने की संभावना, मत्स्यन, पर्यटन इत्यादि दृष्टियों से अगर देखा जाए तो ऑस्ट्रेलिया के अर्थव्यवस्था में ग्रेट बैरियर रीफ का काफी महत्वपूर्ण स्थान है। दुनिया भर में लगभग 400 बिलियन डॉलर, दुनिया भर में 400 बिलियन डॉलर की वार्षिक आय बैरियर रीफ आधारित पर्यटन विकास से प्राप्त होती है। दुनिया भर में लगभग 400 बिलियन डॉलर की वार्षिक आय प्रवाल भित्ति आधारित पर्यटन विकास से प्राप्त होती है। यानी दुनिया भर में प्रवाल भित्ति आधारित जो पर्यटन होता है उससे 400 बिलियन डॉलर की वार्षिक आय सृजित होती है। तो पर्यटन विकास की दृष्टि से भी इसका महत्व है। प्रवाल भित्तियों का अध्ययन करने के बाद इसके बाद हम अध्ययन करेंगे मैंग्रोव बायोम का, जो तटीय क्षेत्र में जो बायोम पाया जाता है उसका अध्ययन करेंगे। मिलते हैं हम अगले वीडियो में। नमस्कार।